कोई भी ग्रह जब वक्री या मार्गी होते हैं तो उसका हमारी राशियों पर अत्यधिक प्रभाव पड़ता है। सूर्य और चंद्र को छोड़कर हर एक ग्रह वक्री और मार्गी होता है, जिसमें से राहु और केतु हर समय वक्री स्थिति में रहते हैं। जब कोई भी ग्रह वक्री होता है तो हमें ऐसा प्रतीत होता है कि वह उल्टी दिशा में चल रहा है, लेकिन कोई भी ग्रह पीछे की ओर नहीं चलता। यह एक भ्रम है। घूमती हुई पृथ्वी से ग्रह की दूरी तथा पृथ्वी और उस ग्रह की अपनी गति में अंतर के कारण ग्रहों का उल्टा चलना प्रतीत होता है। जैसे आप इसे इस तरह भी समझ सकते हैं, आप किसी बस या कार में सफर कर रहे हैं तो हमारी बस या कार तेज रफ्तार से किसी अन्य गाड़ी को ओवरटेक कर रही है। ओवरटेक करते समय हमारी गाड़ी की रफ्तार ज्यादा होने की वजह से ऐसा प्रतीत होता है कि वह गाड़ी पीछे की ओर चल रही है, जबकि दोनों की गाड़ियां एक ही दिशा में चल रही होती है। दरअसल हम अगर साधारण दृष्टि से देखें या कहें तो सभी ग्रह धरती से कोसों दूर है। जब कोई भी ग्रह भ्रमण चक्र में अपने परिभ्रमण की प्रक्रिया से भ्रमण चक्र के अंडाकार होने से यह धरती से बहुत दूर चले जाते हैं या धरती के बहुत पास आ जाते हैं। जब ग्रह पृथ्वी के अधिक निकट आ जाते हैं तो पृथ्वी की गति अधिक होने से वह ग्रह उल्टी दिशा में जाता महसूस होता है, जबकि सभी ग्रह एक ही दिशा में और एक ही तरीके से चक्कर लगा रहे होते हैं। फिर जैसे ही ग्रह की वक्री गति समाप्त तो होती है वह मार्गी गति में आ जाता है, अर्थात अपनी पुरानी स्थिति में लौट जाता है। अब इसी तरह शुक्र ग्रह 29 जनवरी 2022 को शनिवार के दिन दिन में दो बजकर पचपन मिनट पर अपनी वक्री अवस्था छोड़कर मार्गी अवस्था शुरू करने वाले हैं, यानी धनु राशि में मार्गी होने जा रहे हैं। शुक्र ग्रह को भौतिक सुखों का कारक ग्रह माना गया है। शुक्र ग्रह का प्रभाव मानव जीवन के भौतिक सुख, वैवाहिक सुख, भोग विलास, शोहरत, कला, प्रतिभा, सौंदर्य, रोमांच और कामवासना आदि चीजों पर इसका प्रभाव पड़ेगा। तो इस मार्गी अवस्था का हमारी बारह राशियों पर कहीं न कहीं किसी न किसी रूप से प्रभाव पड़ेगा। तो आज की वीडियो में हम शुक्र के मार्गी होने से हमारी जो बारह राशियां हैं उन पर किस प्रकार का प्रभाव पड़ने जा रहा है, आज की वीडियो में हम जानेंगे प्रथम की छह राशियों के बारे में, जिसमें मेष, वृष, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, इन छह राशियों के बारे में हम आज की वीडियो में चर्चा करेंगे। बाकी बची हुई छह राशियों के बारे में हम कल की वीडियो में चर्चा करेंगे। तो वीडियो की शुरुआत करने से पहले अगर कोई दर्शक चैनल पर नए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और आप वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की अपनी प्रथम राशि मेष राशि से। मेष राशि के लिए शुक्र दूसरे और सातवें भाव के स्वामी होते हैं। शुक्र इस समय अवधि में आपके नवम भाव पर मार्गी होने जा रहे हैं। भाग्य स्थान पर शुक्र ग्रह का मार्गी होना मेष राशि के जातकों के लिए शुभ संकेत लेकर आया है। इस समय अवधि में आपको भाग्य का भरपूर सहयोग प्राप्त होगा, जिसके परिणाम स्वरूप आप अपने कार्यस्थल पर जिस क्षेत्र में भी हाथ बढ़ाएंगे उस क्षेत्र में आपको सफलता की प्राप्ति होगी। करियर में भी इस समय अवधि में आपकी उन्नति होगी। शुक्र की मार्गी अवस्था का आपके व्यवसाय पर भी शुभ प्रभाव पड़ने जा रहा है, जिसकी वजह से आपको अपने व्यवसाय में लाभ की प्राप्ति होगी। शुक्र की इस मार्गी अवस्था के कारण आपका रुझान धर्म कर्म की ओर अधिक होगा और धार्मिक कार्यों में आप खुलकर खर्च करेंगे। शुक्रदेव का मार्गी होना आपकी स्थिति में भी सुधार लेकर आने वाला है। परिवार में भी भाई बहनों का भरपूर सहयोग प्राप्त होगा। जीवन साथी के साथ भी इस समय अवधि में आपके संबंध मधुर होंगे। जीवन साथी के साथ आपके प्रेम और विश्वास में वृद्धि देखने को मिलेगी, जिसके कारण आपके रिश्ते में मजबूती आएगी। इस शुक्र के मार्गी अवस्था को और अधिक शुभ करने के लिए मां लक्ष्मी को खीर का भोग लगाएं। बात करते हैं वृषभ राशि की। शुक्र वृषभ राशि के लिए लग्न भाव और छठे भाव के स्वामी होते हैं। इस समय अवधि में यह आपके अष्टम भाव पर मार्गी गति शुरू करेंगे। यह मार्गी अवस्था आपके जीवन पर मिले जुले परिणाम लेकर आने वाली है। इस समय अवधि में आपको स्वास्थ्य के प्रति सावधान होने की जरूरत होगी। खास तौर पर अगर पहले से आप किसी बीमारी से पीड़ित हैं तो आपको अत्यधिक सावधानी बरतनी होगी। हालांकि इस समय अवधि में कोई छोटी मोटी यात्रा पर आपको जाना पड़ सकता है, परंतु बावजूद इसके आपको संभल कर रहने की आवश्यकता होगी। इस समय अवधि में कार्य क्षेत्र में भी आपके शत्रु आप पर हावी रहेंगे। स्वास्थ्य के लिहाज से भी बाहर बने हुए भोजन को इस समय आप जितना परहेज कर सके उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। दाम्पत्य जीवन में भी आपको शुक्र के इस मार्गी अवस्था का नकारात्मक परिणाम देखने को मिल सकता है। इस मार्गी अवस्था को शुभ करने के लिए माता दुर्गा की नित्य आराधना करें। बात करते हैं मिथुन राशि की। शुक्र ग्रह मिथुन राशि के लिए पांचवें और बारहवें भाव के स्वामी होते हैं। इस मार्गी अवस्था में वह आपके सप्तम भाव पर मार्गी गति शुरू करेंगे। सप्तम भाव पर मंगल ग्रह पूर्व से विराजमान है, तो इसकी वजह से मंगल के साथ शुक्र की युति होने जा रही है। यह आपको सामान्य से अधिक अनुकूल फलों की प्राप्ति करवाएगा। खास तौर पर इस समय अवधि में आपके संबंधों में इसका बहुत शुभ प्रभाव पड़ने वाला है। जो सिंगल जातक हैं और विवाह के लिए सोच रहे थे या प्रेमी के साथ विवाह की बात को आगे बढ़ाना चाहते हैं, उन्हें भी इस समय अवधि में भाग्य का साथ प्राप्त होगा। परंतु बावजूद इसके आपको अपने साथी या पार्टनर के साथ किसी प्रकार के विवादों से बचने की सलाह दी जाती है। शादीशुदा जातकों की अगर हम बात करें तो उन्हें इस समय अवधि में भाग्य का साथ प्राप्त होगा। ऐसे में आपके दाम्पत्य जीवन में संबंधों में मधुरता देखने को मिलेगी। इस समय अवधि में खुद को स्वस्थ रखने के लिए अपने मन में नकारात्मक विचारों को आपको जगह नहीं देनी है। इस मार्गी अवस्था को शुभ करने के लिए नियमित रूप से भगवान गणेश की आराधना करें। बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि के लिए शुक्र चौथे और ग्यारहवें भाव के स्वामी होते हैं।
इस मार्गी अवस्था में रोग, ऋण, रिपु के छठे भाव में शुक्र मार्गी गति शुरू करने वाले हैं। शुक्र का छठे भाव पर मार्गी होना आपके लिए शुभ परिणाम लेकर आने वाला है। इस समय अवधि में आपको भाग्य का भरपूर सहयोग प्राप्त होगा। खासतौर पर वह जातक जो साझेदारी में व्यवसाय कर रहे हैं, उनके लिए शुक्र का मार्गी होना बहुत उत्तम साबित होने वाला है। वह अपने व्यापार में अच्छा लाभ और मुनाफा अर्जित करने में सफल रहेंगे। विद्यार्थियों के लिए भी शुक्र का मार्गी होना बहुत उत्तम परिणाम लेकर आने वाला है। कोई भी जातक अगर कंपटीशन की तैयारी कर रहा है तो उन्हें भी इस समय अवधि में शुभ परिणामों की प्राप्ति होगी और वह अपनी परीक्षा में सफल रहेंगे। यह समय अवधि कठिन विषयों को समझने के लिए सर्वोत्तम है, क्योंकि इस समय अवधि में आपकी आसानी से बात समझ में आ जाएगी। आर्थिक लिहाज से भी शुक्र का मार्गी होना धन लाभ की स्थिति बनाने जा रहा है। हालांकि चुनौतियां भी इस दौरान आपके साथ रहने वाली हैं, लेकिन आप उसे आसानी से हल करने में सक्षम रहेंगे। इस मार्गी अवस्था को शुभ करने के लिए भगवान शिव पर चावल और दही का अभिषेक करें। बात करते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि के लिए शुक्र तीसरे और दसम भाव के स्वामी होते हैं। इस मार्गी अवस्था में शिक्षा, संतान और रोमांच के पंचम भाव में शुक्र मार्गी होने जा रहे हैं। इस समय अवधि में शुक्र का मार्गी होना आपके शिक्षा और प्रेम संबंधों के लिए बहुत शुभ परिणाम लेकर आने वाला है। इस समय अवधि के दौरान कार्य क्षेत्र पर भी नौकरी पेशा जातकों को उन्नति की प्राप्ति होगी। अगर आप पार्टनरशिप के व्यवसाय से जुड़े हैं तो इस समय अवधि में आपका अपने पार्टनर के साथ संबंध अच्छे रहेंगे, जिसके कारण आपको अपने व्यापार में लाभ की प्राप्ति होगी। साथ ही जो लोग सरकारी जॉब की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी शुक्रदेव की यह स्थिति विशेष लाभकारी सिद्ध होने वाली है, क्योंकि इस समय अवधि में आपके द्वारा किए गए प्रयासों में आपको सफलता की प्राप्ति होगी, जिससे आप अपनी परीक्षा में अच्छे अंकों के साथ सफलता प्राप्त कर पाएंगे। यदि आप नौकरी की तलाश कर रहे हैं, आपको भाग्य का साथ मिलने की वजह से एक अच्छी नौकरी मिल सकती है। जो लोग पूर्व से नौकरी कर रहे हैं उन्हें भी इस समय अवधि में प्रमोशन मिलने या वेतन वृद्धि के योग बनते दिखाई दे रहे हैं। इस मार्गी अवस्था को और अधिक शुभ करने के लिए तांबे के लोटे में जल भरकर उसमें चावल डालने के बाद आप सूर्य को नित्य अर्घ दीजिए। इससे शुक्र के मार्गी फलों में और अधिक वृद्धि देखने को मिलेगी। बात करते हैं आज की अपनी अंतिम राशि कन्या राशि की। कन्या राशि के जातकों के लिए शुक्र दूसरे और नवम भाव के स्वामी होते हैं। इस मार्गी अवस्था में माता और सुख के चतुर्थ भाव में शुक्र मार्गी होने जा रहे हैं। इस समय अवधि में आपके भौतिक सुख सुविधाओं में वृद्धि देखने को मिलेगी। जो लोग नया मकान या वाहन खरीदने की सोच रहे थे उन्हें भी इस समय अवधि में नया मकान या वाहन खरीदने के अवसर प्राप्त हो सकते हैं। हालांकि इस समय अवधि में आपके खर्चों में भी वृद्धि देखने को मिलेगी, लेकिन यह सब खर्चे आपके सुख सुविधाओं में होने के योग बनते दिखाई दे रहे हैं। करियर में भी भाग्य का साथ आपको भरपूर मात्रा में प्राप्त होगा, जिसके कारण कार्य क्षेत्र में आपके मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा में वृद्धि देखने को मिलेगी। इस समय अवधि में आपका पारिवारिक जीवन भी सौहार्दपूर्ण बना रहेगा। साथ ही साथ इस समय अवधि में आपके जीवन में धन आगमन के योग भी प्रशस्त होने जा रहे हैं। कुल मिलाकर कन्या राशि के जातकों के लिए शुक्र का मार्गी होना शुभ परिणाम लेकर आने वाला है। इस मार्गी अवस्था को और अधिक शुभ करने के लिए छोटी कन्याओं को खीर का भोग लगाएं। तो यह था शुक्र का मार्गी होना, जिससे हमारी प्रथम की छह राशियां प्रभावित होने जा रही है। उम्मीद करता हूं यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। जो भी दर्शक चैनल पर नए हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और आप वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए और कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय भी जरूर लिखें। धन्यवाद।